Instagram settings new interface आने के बाद आप लोगों की काफ़ी ऐसी कमेंट डीएम देखने को मिल रहे हैं, सर न्यू इंटरफेस में activity status को on off कैसे करें। activity status जिन लोगों को नहीं पता इसका क्या बेसिकली यूज़ होने वाला है, चलो मैं पहले वही बता देता हूँ जिन लोगों को इसके बारे में नहीं पता है। activity status अगर आपने off कर रखा है तो जैसे ही आप instagram ओपन करते हो तो मैसेज बॉक्स में सबको पता चल जाता है आप instagram पर active हो, वहाँ पर ग्रीन डॉट एंड active लिखा हुआ आ जाता है। और जैसे ही आप activity status को on कर देते हो then किसी को भी पता नहीं चलेगा आप instagram पर कब active होए एंड कब इनएक्टिव होए। तो इसका ये फ़ायदा है, आपकी गर्लफ्रेंड को कभी पता नहीं चलेगा कि आप instagram active होए या नहीं, मतलब उसको कभी भी नहीं दिखेगा आप active हो या नहीं। कभी भी आप instagram को ओपन कर लीजिए, उसको पता नहीं लगेगा आप ऑनलाइन हो ऑफलाइन हो। समझ में आ गया? तो अब यहाँ पर गाइस न्यू इंटरफेस में कहाँ पर देखने को मिलेगा आपको वो फीचर, एंड अगर आपके पास ओल्ड इंटरफेस है वो कहाँ पर देखने को मिलेगा। चलो मैं ओल्ड इंटरफेस वालों को पहले बता देता हूँ। सिंपली मेरे पास इस वाले अकाउंट पर ओल्ड इंटरफेस है। और हाँ, जिन लोगों ने यहाँ पर फॉलो नहीं किया Technical Saif 8 को, अभी के अभी जाके फॉलो करो, टेन थाउजेंड फॉलोअर्स जल्दी से कंप्लीट करा दो। थ्री डॉट में जाना है, सेटिंग्स में जाना है, सिंपली यहाँ पर आपको प्राइवेसी पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा activity status, अभी ये off है। मैं जैसे इसको यहाँ पर on कर दूंगा, अब किसी को भी पता नहीं चलेगा मैं instagram पर कब active हुआ और कब इनएक्टिव हुआ। ग्रीन डॉट और active लिखा हुआ कभी नहीं आएगा, ठीक है। तो अभी मैं इसको off कर देता हूँ इस वाले अकाउंट पर, ठीक है। अब मैं बैक करता हूँ, then यहाँ पर मैं न्यू इंटरफेस में बताता हूँ आपको। सिंपली आपको थ्री डॉट में जाना है, सेटिंग एंड प्राइवेसी में आ जाना है, यहाँ पर आपको आना है message and story replies, simply इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा show activity status, simply इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको नीचे वाला ऑप्शन समझाता हूँ, show your active status to. यहाँ पर लिखा है first public, second accounts you follow और है मैसेज। अगर आप ये कर दोगे अकाउंट you follow और है मैसेज, जो बंदा आपको फॉलो करेगा एंड मैसेज करेगा उसको आप active नजर आओगे, अदरवाइज नहीं आओगे। active किस तरह से लिखाएगा, इस तरह से देखो active नो एंड ये ग्रीन डॉट सी आएगी और पता चल जाएगा कितनी देर पहले आप active इनएक्टिव होए। यहाँ पर इस तरह से ये यहाँ पर आपको दिखा रहा है इंटरफेस। और जैसे ही आप पब्लिक कर दोगे, अब जिसने आपको फॉलो नहीं किया है उसको भी शो हो जाएगा आप active हो, एंड जिसने आपको मैसेज भी नहीं किया है वो आपके मैसेज बॉक्स में आता है, उसको भी पता चल जाएगा कि आप instagram पर active हो। इसका ये फ़ायदा है। अब यहाँ पर लिखा है ऊपर वाले ऑप्शन में आ जाते हैं show your active status. अगर आप इसको off कर दोगे अब किसी को भी पता नहीं चलेगा instagram पर आप active हो या नहीं, कितनी देर पहले active हुए थे ये भी नहीं पता चलेगा, कुछ भी पता नहीं चलेगा, इस तरह से लिखा हुआ नहीं आएगा। I think आपकी समझ में सब कुछ आ गया है। और मेरे को कमेंट बॉक्स में बता देना अगर आपको मैसेज बॉक्स की A to Z setting explain करवाना है मेरे से और आपको समझना है क्या मैसेज बॉक्स की सेटिंग होना चाहिए, क्या करना चाहिए, किसका मैसेज आना चाहिए, किसका नहीं आना चाहिए। तो भाई साहब देर किस बात की है, नीचे कमेंट बॉक्स में जाओ और कमेंट में लिखो Instagram message box settings A to Z explain video लेकर आओ, तो मैं वीडियो लेकर हाजिर हो जाऊंगा। अगर ज़्यादा कमेंट आती है, मेरी जिम्मेदारी है वीडियो बनाना। तो वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो को लाइक तो बनता है, शेयर भी कर देना, कमेंट भी कर देना प्यारी सी, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए।